Hello everyone, welcome back to the channel The Zoraw Classes. My dear friends, आज के session में आप बात करने वाले हैं आपकी best books for KVS PRT as per your new slivers. Let me introduce myself first, मेरा नाम अंकित बालियान है, मैं पिछले 8 सालों से KVS में as a PRT teacher लगा वाहूं और अब मैं YouTube पे आप जैसे बच्चों की help करता हूं, जो KVS में as PRT लगना चाहते हैं. So बेटा ये जो exam button अभी आप अपनी screen पर देख रहे हैं, ये KVS PRT का new exam button है, जिसमें आपकी journal English 10 number की आनी है, जिसमें 10 questions पूछे जाएंगे, journal Hindi 10 number की 10 questions, journal awareness and current affairs 10 number की 10 questions, reasoning ability और computer literacy 55 number की 55 questions, ये total मिला के आपके 40 number होते हैं 40 questions के साथ, फिर आते हैं part 3 पर, perspectives on education and leadership, ये बहुत ज़्यादा important मैं इसको कहता हूं क्योंकि ये one third है आपका, पूरे आपके exam का, exam pattern का, इसमें आपके 60 questions पूछे जाते हैं 60 marks में, फिर आता है आपका subject concern, जिसमें आपसे पूछा जाता है, Hindi, English, Maths और EBS, ओके बेटा, ये आपका total करता है, 80 questions with 80 marks, तो total आपके होते है 180 questions, 180 marks with 180 minutes, there is no negative marking, कोई negative marking नहीं है, and your exam will be CBT, that's mean आपका exam online होना है, तो चलिए friends, time ना waste करते हैं, आज का अपना station स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले बात करेंगे journal English की, देखें, यहाँ पर जैसी हम journal English कर लेंगे न, तो हमारा जो subject concern part का English है, 20 number का, वो भी यहाँ पर साथ साथ में complete हो जाएगा, journal English आनी है आपकी 10 number की, plus 20 marks लगा लीजे आप, वो जो आपका subject concern part है, क्योंकि वहाँ पर जो English का syllabus दिया गया है, that is very basic, वो बहुत ही basic है, जो सारा cover हो जाता है आपकी जर्नल English में ही, ठीक है, तो यहाँ पर हम 30 number की English की बात कर रहे हैं, और इस 30 number की English के लिए, आप कहां से खुद तयारी कर सकते हैं, वो मैं आपको बताने वाला हूँ, The very first book is Plintu Path, from Plintu Path ये नितु सिंग द्वारा लिखी गई है, written by नितु सिंग, और बच्चे ये इसलिए मैं बहुत अच्छी बुक मानता हूँ, because ये English में है, English means, English का अनुवाद है, साथ साथ में आपको हिंदी में भी चीजे बताई गई है, rules यहाँ पे सारे define किये गए है, rule number one, rule number two, और बताया कुछ इस तरीके से गया है, बच्चे यहाँ पे, कि जब आप उसको पढ़ेंगे ना, तो आपको समझ आएगा, English का बहुत अच्छे से use किया गया है इस बुक में, इसकी दो volume आती है, volume one and volume two, तो आप वो दोनों देख सकते हैं, it is really a wonderful book, जब मैंने कभी English की start की थी, तो मैंने इस बुक से, और साथ में जो मेरी दूसरी बुक थी, वो मैं आपको बता दूँ, Lucent, Lucent की English भी बिल्कुल सेम चीज करती है, जो आपकी print to paramount करती है, ओके, ये दोनों books अगर आप साथ में पढ़ लेंगे, तो आपका revision भी हो जाएगा, पहले आप एक book पढ़ सकते हैं, उसके बाद दूसरी, या दोनों में से एक भी पढ़ सकते हैं, अगर आपके पास time न में Hindi English का mail मिलेगा, दूसरा, दोनों में rules बड़े अच्छे से define किये गए है, so for me, journal English के लिए अगर आप ये दोनों books complete कर लेते हैं, starting से लेके end तक, तो बेटा, इस 30 number में आप यहाँ पे 25 plus score कर सकते हैं, this is my vision, अगर आप ऐसा करते हैं, ठीक है जी, चले, next चलते है, next बात कर करते हैं आपकी, journal Hindi की, journal Hindi भी सेम है बेटा, journal Hindi 10 number की आनी है, plus 20 marks की आनी है, subject concern में, तो यहाँ भी 30 marks हो जाते हैं, और यहाँ पर भी 20 marks की journal, मतलब subject concern Hindi आएगी, वो भी बहुत जादा easy और basic है, तो अगर आप इस journal Hindi, यानि की पूरी व्याकरण को complete कर लेते हैं, हिंदी की, तो आपको फिर ये 20 number की तयारी करने की कोई ज़रत नहीं होगी, तो सबसे पहली recommended book मेरी जो यहाँ पे रहेगी, it is Lucian, सामान्य हिंदी, wonderful, मैं कहाँ इस से best book मुझे नहीं लगती है, अगर आप basics पे काम करना चाते हैं, अपनी हिंदी के, बहुत अच्छे से हर एक topic को explain किया गय आपके आसपास के घर के जब भी book stores होगे, आपके वहाँ पर ये available होगी आसानी से, दूसरी बताओंगा बेटा मैं, शायद आपको मिले या ना मिले, दूसरी book है आपकी Hindi व्याकरण एवम रचना प्रभोध, okay, class 9 to 10, अगर ये book आपको नहीं मिलती है, तो इसकी PDF मैं हमारे टेलिग्राम चैनल पर डाल दूँगा, जिसका लिंक नीचे आपको description में मिल जाएगा, वहाँ से जाके आप follow कर सकते हैं, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर आपने सामानी हिंदी के बाद ये book पढ़ ली ना, तो आप हिंदी में महारत हासिल कर लेंगे, मैं लिख के दे रहा ये दोनों book अगर आप पढ़ लेते हैं, आपके यहाँ पे 30 में से मैं कह रहा हूँ 28 प्लस नमबर, 28 या 28 प्लस ध्यान रखना 30 में से 30 भी आ सकते हैं, इन दोनों books की इतनी जादा gravity है, इसके बाद कुछ नी चूना है हिंदी में, ये guarantee के साथ कह रहा हूँ बच्चे में, ये दोनों books complete कर लेना, इसके बाद कुछ नी चूना है, अगर ये वाली book नहीं मिलती है, हिंदी, व्याकरण, एवं, रचना पर बोध, तो इसके PDF से आप इसके notes निकाल सकते हैं, फोटो, वोपी बगारा, जैसे भी आपको ठीक लगे, प्रिंट आउट, ठीक है, इसका PDF है ये मैं अपने उस time से पढ़ता हूँ, जब 2014 में मेरी job लगी थी बच्चे, तो current affairs उस time पे 40 number की आती थी, आज तो 5 number की होगी है KBS में, उस time पे 40 number की current affairs आती थी, और मैंने monthly current affairs श्याद पिछले 3-4 महीने की पड़ी थी सिर्फ, और उसी में से शाद 30-32 number की current affairs आगी थी, दे सकते हैं, बड़े अच्छे से बहुत सुंदर तरीके से current affairs के facts जो है, आपको इस PD में देखने को मिल जाते हैं, दूसरी book आप सबको पता होगा, PD परतियोगीता धरपन, starting के 10-12 page हर मई, ये monthly basis पे आती है, सबको पता है आपको, starting के 10-12 page इतने अच्छे notes होते हैं बेटा मतलब जब भी आपका exam है, मानके चलो आपका exam FAB में या मार्च में है, तो उससे पहले 8 महीने की current affairs आपको complete करनी है, for those 5 marks, और हमें current affairs बहुत ज़्यादा depth में नहीं करनी है, ठीक है, इस जिसका ध्यान रखें, योगि number 5 ही है, तो 5 number को 5 number वाला ही time देंगे, हम बहुत ज़् depth में नहीं करनी है, उपर उपर से करनी है, और ये काम बखू भी आपकी speedy और परतियों की दधरपन आपको करा देगी, ठीक है जी, चली आगे चली, अच्छा मैं आपको suggest करूँगा कि जो journal awareness वाला part है, जितनी आपने पढ़ी हुई है journal awareness उसको इतनी ही रहने देना, otherwise इसक skip करना, क्योंकि journal awareness बहुत बड़ा होता है, जिसमें आपकी political science, geography, economics, civics, x, y, z, science आती है, उसमें कितना सारा international आता है, national आता है, नदिया, पता नहीं क्या क्या आता है, तो मैं आपको यहाँ पे इसको skip करने के लिए बोलूँगा, क्योंकि हमारे पास इतना समय नहीं है कि हम पांच नमबर, 180 में से इन पांच नमबर के लिए अपना इतना समय वेस्ट करें, ठीक है, negative marking नहीं है, मानलो 5 में से 2 question आपको आते हैं, तीन में दुख्या लगा देना, एक वो लग जाएगा, तो 5 में से 3 आपके नमबर वैसे भी बन जाने है, यह एक practical सला है आप लोगों that is, आरस अगरवाल के दुआरा एक verbal and non-verbal करके reasoning आती है, वैसे तो यह बहुत जादा मोटी book है, लेकिन मुझे reasoning में से best कुछ नहीं लगता, number of questions, number of questions जो हैं आपको इस book में मिलते हैं, और variety मिलती है, basic से advanced तक की, basic से advanced तक की आपको variety मिलेगी इसमें, कि पहले basic questions आते हैं, फ practice बहुत ज़रूरी है, वो practice आपकी बहुत अच्छे से हो जाती है, अगर आप इसको नहीं चाते हैं, तो बेटा SSC या bank की कोई भी अर्यंत की या उपकार की भी book ले सकते हैं, क्योंकि 5 number की reasoning आनी है, इस पे हमें वैसे भी जादा focus करना नहीं है, main focus हमारा पैड़ा हुई औ subject concern पर रहने वाला है, ठीक है, so but इससे best book market में आपके पास नहीं होगी, एस चांद की ये publication है, R.S. अगरवाल ने लिखी है, इससे best reasoning के लिए आपको शायद नहीं मिलेगी, साथ साथ में हिंदी मिनें वाले बच्चे, उनके लिए मैं R.K. जहा की एक book है, वो suggest करूँँग की, ये भी मैंने करके देखी थी एक बार, तो अच्छे questions, questions का जो level है, वो अच्छा और standard है, वैसे reasoning अगर आपको करनी है, तो मैं आपको एक और सला दूँगा, कि S.S.C. दुआरा, या किसी भी चीज़ के कोई भी questions हो, P.Y.Q. होगा हो, ठीक है न, P.Y.Q. से क्या होगा, कि आपना standard questions करेंगे, जितने भी questions करेंगे, वो सारे standard questions होगे, exam में आए वे questions होगे, तो अगर आपको practice करनी है, तो P.Y.Q. से करें previous year question paper, for those five marks, और बेटा, reasoning में तो 5 में से 5 देखो score करना है, आगे बात करते हैं, computer literacy की, computer literacy की, as such मैं कोई book आपको suggest करता नहीं हूँ, बट फिर भ तक की date में जब भी ये book छपी होगी बेटा, वहाँ तक के कुछ practical questions या कुछ fact based questions जो आपके exams में पूछे जा सके हैं, वो इसमें दिये हूँ है, तो ये suggest करूँगा मैं, बाकी computer जो है, उसकी practical knowledge check की जाती है, KVS में, ये आप ध्यान रखे, KVS आपकी practical knowledge check करता है, तो उसके लिए बिटा, इस 5 number के लिए आपके पास laptop या फिर computer होना necessary है, क्योंकि जब तक आप word, excel, powerpoint इन सब चीजों को खोलेंगे नहीं, सीखेंगे नहीं, देखेंगे नहीं, तो बिटा, यहाँ पे थोड़ी सी मुश्किले आपके सामने आ सकती हैं, तो मेरा suggestion आप लोगों को ये ह ये खोल के देख सको, बाकी मैंने भी पूरी कोशिश की हुई है, यूट्यूब पे आपको ये तीनों चीज पढ़ाने की, तो आप हमारी playlist चेक कर सकते है computer की, वहाँ पे एक idea आपको अच्छे से मिल जाएगा, कि किस तरह के questions आते हैं, और बाकी कोई book नहीं पढ़नी है computer क आना है, पांच section में divide किया है, इस बार KVS ने इसको, और बड़े लंबे चोड़े जो हैं, वहाँ पे topics दे दिये हैं, अलग-अलग section इन पांचो sections में, तो देखो भई, जितने भी B.Ed या D.Ed वाले बच्चे हैं, सबसे पहले तो आपकी books, जो आपने first and second year में पढ़ी है, उनकी धूल जो है, उनपे सो उड़ा देना एक बार, उनको revise करने के लिए, सबसे पहली चीज़ आपको यह करनी है, दूसरी चीज़ बेटा, जितने भी topic हैं, आपके related to psychology और education, वो आपको सारे के सारे NIS में मिल जाएंगे, देखिए NIS के courses हैं, 501 से लेके 5-10 तक, ठीक है, और इसमें around 31 block हैं, किसी में 3 हैं, किसी में 2 हैं, किसी में 4 हैं, 31 block हैं, यह 31 के 31 block नहीं करने हैं आपको, ध्यान रखना, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे, जो हमारे syllabus में पूछा गया है, हमें यहां से सिर्फ वो पढ़ना है, जैसे कि सबसे पहला, जो आपका section आता है, 15 number क जासे 15 question आने है, वो mostly जो है, वो growth and development पे हैं, और growth and development जो है, आपको इन में से कोई से भी course में जरूर 101% मिल जाएगा, दूसरे में आपका main focus learning पे रखा गया है, तो वहां से आप learning पे जहां भी दिया हुआ है, वहां से पढ़ सकते हैं, तो बेटा NIS में बड़े अच्छे त पढ़ लेना, लेकिन पढ़ने सिर्फ topic हैं, ऐसा नहीं है कि NIS के सारे courses लेके बैठ गे और उन्हें पढ़ने लगे, सिर्फ topic जो आपको दिये हैं, वो पढ़ने हैं, अपने notes बना लेना, इस से जादा इसमें कुछ नहीं करना है, बाकि अगर first or second year की आपने जहां D.Ed, B.Ed NIS के जो आपके courses बता हैं, मैंने वो as per your topics, okay, and the second thing is 11th and 12th NCRT book as per your topics, कुछ नहीं चुए, इसके अलावा कुछ मच छेड़ना, कहीं से कुछ नहीं आएगा, यहीं से आना है, सब कुछ पहले बता रहूं मैं आपको, okay, wonderfully, NIS के अगर आप courses देखोंगे, इतना मजा जाएगा देखे थे, तरीके से वहाँ पर content दे हुआ है, क्योंकि मेरे को अभी भी आदाता है, कुछ historical policies के बारे में आपका एक topic है, बिटा, सबसे पहला जो block है, 501, उसका पहला और दूसरा chapter ही यही है, तीसरा chapter आपका RT का है, तो तीनो chapter चुरू के 501 block के, जो आपके course 501 में आते है तो बिटा, ये तीनों ही है आपके course में, इसमें दिये हैं, फर्स्ट भी करना है, सेकेंड भी करना है, थर्ड भी करना है, आगे मैंने देखे नहीं थे, बट मैं देख रहा था, तो वहाँ से अपने बहतरीन तरीके से आप अपने नोर्स जो है, बना सकते हैं, ठीक है जी, और साथ साथ में आपकी NCRT की books रहेंगी, 11th और 12th class की, बट वही चीज़ पढ़नी है, जो आपके topics दिये हुए, आगे बात करें, सो बिटा, gadgets होते हैं, ये देखिए, भारत का राजपत्र, the gadget of India, अब ये क्या है, ये है आपका POCSO Act, ठीक है, POCSO Act 2012 की हम बात कर रहे हैं, क पढ़ेंगे खुद से, gadget आपको सारे का सारा जो है, Google पर मिल जाएगा, otherwise मैं कह रहा हूँ कि ये सारी चीज़े मैं अपने हमारे टेलिग्राम ग्रूप में डाल दूँगा, टेलिग्राम चैनल पर डाल दूँगा, उसका link नीचे description में है, उसको जाके join कर लेना, आदत डाल ये authentic source से पढ़ने का, बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं, सर कोई किताब बता दो KVS के लिए, जिसमें सारे subject हो, एक ही book में सारे subject, बेटा कभी मत पढ़ना, कभी मत पढ़ना बेफकू बन जाओंगे बिलकुल, कोशिश कीजिए कि जितने चीजों के गजट मिल जाएं आपको कितने 60 pages का है, इसको उपर-उपर से पढ़ लेना, वैसे तो इसको मैं बहुत जबर्दस तरीके से अपने जितने भी मेर से होगा, वो YouTube पे भी कराऊँगा, और course में भी दूँगा, वो मेरी headache है, बट अगर आप खुद तयारी कर रहे हैं, तो NEP आप ये 60 pages का एक draft ह है, Hindi English दोनों में मिलेगा, इसको जरूर करना है, बहुत ज़ादा important है, मेरे साब से, यहां से 4-5 number के questions इस बार आप से पूछे जा सकते हैं, NEP से, उके, उसके बाद बात करते हैं, निपुन भारत की, National Initiative for Provency in Reading with Understanding and Numeracy, निपुन भारत, ये party है आपका एक NEP का, और निपु computer-based learning, जिसे कहते हैं, आप CBL, वो भी आपका निपुन भारत के अंडर ही आता है, जो आपके syllabus में दिया हुआ है, तो ये जो है, ये तो वैसे 300 pages का draft है, बट कोशिस कीजेगा कि जितना हो सके, at least ये topics, FLN हो गया, CBL हो गया, जो आपके experience in learning हो गया, जो आपके syllabus में दिये हु भी आपको gadget मिल सके, as per your syllabus, वो पढ़ लेना, ठीक है बच्चे, बाकी हम हैं आपके साथ, जिस तरीके की authentic news और authentic sources बता रहा हूँ मैं आपको कि आप कैसे त्यारी कर सकते हो, आगे भी हम आपके साथ ऐसे ही कराते रहेंगे, चलिए, आगे चलते हैं, ये होगी, अब करते हैं EVS जो है, वो 6 themes है, EVS की, उसमें जो है, EVS का syllabus, जो 20 number का आना है, वो के EVS ने divide कर दिया, ठीक है, और वो 6 themes कहां पे है, वो class 3 to 5 में, ये class 3 की EVS की book है, class 4, class 5, अब मुद्दा ये है, कि उन्होंने 12th class तक कह दिया है, कि वो depth check कर सकते हैं, ठीक है, इस चीज के बारे मैं मैं क उसके बाद, 3 to 5 में जो topics हैं, इन topics के according हम 6, 7 and 8 की science की books पढ़ेंगे, और उनके notes बनाएंगे, ठीक है, ये धियान रखेंगे, जो मैंने फिर से कह, मैं फिर से बता रहा हूँ आपको, 3 to 5 के जो topics हैं, हमारी priority सबसे पहले class 3 to 5 रहेगी, उसके बाद, class 6, 7 and 8 के वो similar topics, जो class 3 to 3 to 5 में पुछे हैं, उनको हम यहां से तयार करेंगे, ठीक है जी, बाकी कुछ नहीं करना है, इसमें, 9th and 10th का, जो हमारे courses के बच्चे हैं, उन्हें अच्छे से बता होगा, हमने 9th and 10th, और मैं कह रहा हूँ, courses नहीं, अगर आप हमारे साथ जुरावर classes से जुड़े हैं, त लेकिन हमारी priority पहले 3 to 5 रहने वाली है, अगर आपको भी करना है, तो आप इस तरीके से तयारी कर सकते हैं, बात करते है math की, math भी बहुत जादा basic दे दिया, basic क्या दे दिया, class 1 to 5 NCRT वही, जो same चीज, EBS के साथ किये, वही बेटा किसके साथ किये, आपकी math के साथ, class 1 to 5 math क सारा का सारा जो आपका syllabus था, वो as it is उठागे डाल दिया, मैंने बताया हुआ है कि कैसे करनी है math की तयारी वाली वीडियो में, ठीक है, तो ये सारी चीजे आप यहां से कर सकते हो, बट मैं math में आपको suggest करूँगा, कि अपनी तयारी वही basic to advanced वाली करनी है, जिसमें आप basics सीखते हैं सारा, सब कुछ करते हैं, और advanced level तक जाते है, geometry ऐसे नहीं कि circle पे ही आके रूख गे, geometry आपको 10th class तक ही करनी है, जो हम पहले कर रहे थे, मतलब maths का syllabus जो हम पहले तयार कर रहे थे ना, वो same करना है, बस, simple सा ये रखो, जिनकी maths बिल्कुल weak थी या 0 है, उन्हें आजाएगा, क्या पता, बिल्कुल easy maths आजाएगा, कुछ नहीं पता है, क्योंकि इन्होंने 125 वाला syllabus दिया है, बट maths की तयारी आप वही जारी रखेंगी, जो पहले करते थे, और maths जो आपका competitive maths होता है, आप उसी हिसाफ से maths की तयारी करेंगे, तो ये सारी चीजे हैं, जो म मैंने पहली बता दिया था, तो ये आपके 180 marks complete हो जाते हैं, अब बात करते हैं, बिटा, course, कुछ बच्चे हमारे course से भी जुड़ना चाहते हैं, अगर आप जुड़ना चाहते हैं, तो बिटा, हम KVS PRT का course प्रोवाइड कराते हैं, आपको as per news labels, जिसमें हमारी classes जो है, वो similar topics के, तो ये complete कराएंगे हम आपको, उसके बाद 10 mock test हम provide कराने वाले हैं, नए pattern पे जो 180 marks वाला है, doubt session, telegram, community हमने आपके लिए बनाई हुए, जिसमें around 1200 plus बच्चे स्टाइम जुड़े हुए हैं, वहाँ पे क्या होता है कि अगर आपको कोई भी problem होती है, you just post your question, तो वहाँ questions के answers जो है, बच्चे ही दे देते हैं mostly, अगर नहीं होते हैं तो फिर मैं एक दुबार आके मैं देख लेता हूँ आप, ठीक है, सारा syllabus जो है हमने NCRT book से cover करने की कोशिश की है, इसमें जितना हम कर सकते हैं, उसके बाद साथ साथ में इसमें आपको interview की preparation भी कराई जाएगी इसी कोर्स में, बचा आज का जो इसका प्राइज है, इस 2599, हमारा कोर्स का प्राइज डेली 100 रुपीज इंक्रीज हो रहा है, ये कल 2499 था, उससे पहले एक दिन 2399 था, और आने वाले कल, यानि कि कल जो आएगा, उसमें हो जाएगा 2699, तो अगर आप हमारे साथ जुढना चाहते हैं, तो भीटा, the zurawa classes की app, the zurawa classes की app आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए, उसके बाद store section में जाए, store section में जाने के बाद, आप KVS PRT का, जो हमारा कोर्स से उसमें इन्रोल कर सकते हैं, एक और चीज, जिस तरीके से मैंने आपको यहाँ पे बताई हैं इसारी कि मैं किस तरीके से आपको तैयारी कराने वाला हूँ ठीक है ना ये ये जितनी भी चीज़ें हैं कि सारा गजट्स आप देखो तो बिटा हमारे कोर्सिस की जो अथेंटिसिटी है वो यही है कि जब भी कोई content बनाया जाता है तो वो इन्हीं ड्राफ्ट से या इन्हीं गजट को उठागे बनाते हैं जो मैंने RTE दिया हुआ है RTE आपको पढ़ाया हुआ है वो सारा RTE घजट जो था आपका वहीं से लिया था किसी दूसरे की help नहीं ली थी जो मैंने NEP पढ़ाया था तो NEP ये 60 pages का जो आपका draft है यहीं से उठाया था सारा किसी का source Google से या किसी की वी starting page पे आपको NCF मिल जाएगा कहीं से पढ़ने की जुरूत नहीं है NCF 2005 मिल जाएगा तो यह authenticity होती है तो हमारा जो आपको content देने का वो रहता है वो authentic ही रहता है मैंशे तो आप हमारे साथ बिलकुल बे इचक जूड सकते हैं बाकि demo teaching वगरा कि सब की तयारी कराई जाएगी आपको इसी में within the course आपके interview तक ठीक है जी तो I hope आपको इस video से help मिली होगी अगर मिली है तो बेटा इस video को share कर सकते हैं like कर सकते हैं और बाकि भया तयारी कीजिए जल्दी ही आपका exam date भी announce हो सकता है और जल्दी हो सकता है exam भी बहुत जादा ऐसा नहीं कि बहुत जादा time म हो जाती मैं आपको अभी उस बारे में नहीं बताऊंगा बट येस ये जरूर है कि exam जल्दी में भी हो सकता है ऐसा नहीं है कि वो board exams वाला scene देखे क्योंकि board exam का अलग department है और आपका Ftech company को CBS ने टेका देदी है एक private company को वो आपका exam लेगे ठीक है तो चलिए bye away and take care god bless you all यही बताना था आज का और बाकी telegram चल को join कर लो वहाँ पे इस सारी चीजे में डाल दो ठीक है bye bye take care